हेलो एवरीवन देखिए हम लोग रिंग थियोरी में रिडिसियूबिलिटी और एर्रिडिसियूबिलिटी और पॉलनोमियल का जो हमारा कॉंसेप्ट है उसको आगे बढ़ाते हैं ठीक है तो आज का हम लोगा जो टॉपिक है काफी इंपॉर्टेंट रहने वारा है इसको एक रिकॉल कर लेते हैं कि जो रिडिसियूबिलिटी है वो क्या होता है यानि किसी पॉलिनोमियल को आप रिडिसियूबिल कब बोलते हैं तो जब पॉलिनोमियल एके अगर इस तरीके सा आप लिग सकते हैं GX इन्टू HX के परोड़क्त में ठीक है बहुत हो पोजिटीव दिग्री कि दो पोलीनोमियल के प्रोड़ट में अगर आप लिख सकते हैं नेक्स्ट जो हमारा में क्राइटेरिया है वह हो है irreducibility का तो हम लोग कब किसी polynomial को irreducible बोलेंगे तो देखिए in order to confirm irreducibility of a polynomial we have following criterion देखिए हमारे पास में कुछ criterion है जो बहुत हमारे लिए important है उसको हमको याद रखना होगा जिससे हम यह decide कर पाएंगे कि मेरा कौन सा polynomial irreducible है और कौन मेरा reducible है ठीक है देखिए नमबर वन इसमें आ रहा है बिल्कुल first है देखिए का वो क्या है वो है Einstein criterion आइसेंटीन स्क्राइटेरियन ओभर rational ठीक है तो यह बहुत important है एक्जाम में पुछा भी जाता है कभी कभार इसी क्राइटेरिया से ही question सारे आ जाते है ठीक है इन फैक्ट हमारा जो CSIR का एक्जाम होगा उसमें इससे question आता है ठीक है और ऐसे भी आपके यह graduation level पर इंपॉर्टेंट है ही तो आइजेंटीन का जो क्राइटेरिया है वो है ओभर ध्यान दीजेगा यानि यह रेशनल के साथ यह confirm करेगा कि ओभर रेशनल जो polynomial given है वो irreducible है या नहीं ठीक है तो देखिए क्या है इसका हम पहले देख लेते हैं क्राइटेरियन क्या है क्राइटेरियन यहां पर देखिए आराम से देखिए ठीक है यहां क्राइटेरियन है कि primitive polynomial ठीक है अच्छा primitive किसको बोलते हैं अगर देखिए इस तरह का कोई polynomial है एण और इसमें अगर सब का जीशीडी वन हो ठीक है धियान दीजेगा मैं लिए देता हूं अगर सब सब का जीशीडी वन है जैसे अनौट है ठीक है एवन है एटू है तो इन सब में कोई कॉमन नहीं होना चाहिए याद रखिए गहां इन सब का जीशीडी क्या होना चाहिए वन अगर इन सब का जीशीडी वन है तो हमनों इसको क्या बोलते है प्रीमिटिफ पोलिनोमियल ठी तो हमको चेक करना है ओभर रेशनल ध्यान दीजिए हां लेकिन हम उस पोल्नोमियल को देखेंगे जिसके पोल्नोमियल के कोईफिसियंट क्या होंगे होंगे अज जनरली इंटिजर ही रहते हैं तभी आपका वह पोल्नोमियल जो है वह बेस्ट वे में डीफाइन हो पाता है तो आगे देखिए तो इंटिजर होगा इस इर्रेडिसिबल इसको हम लोग बोलेंगे Irreducible over rational, ठीक है? कब, if there exists a prime P, जब हमको कोई एक prime P नजर आएगा, मिलेगा, ऐसा prime, जो क्या करता होगा? इन तिनों प्रोपर्टी को hold करता होगा, क्या? कि AI को divide करता होगा, for all 0 to n. 0 include है, 0 क्या है? include है, मनद जीरो को भी लेना है, लेकिन आपका n क्या है? इसको नहीं लेना है, और इसको आपको लेना है, ठीक है? दिहान दीजेगा, यानि क्या? यानि P आपका divide करता हो, सब को, ठीक है? A0 को भी करता हो, A1 को भी करता हो, A2 को भी करता हो, सब को करता हो, कहां तक? A1-1 तक, ठीक है? इन वाले को नहीं लेना इन वाले को in fact यह divide नहीं करता हो ठीक है पी नॉट डिभाइट्स ए इन और नमबर 3 कि P2 नॉट डिभाइट्स ए नॉट ठीक है तो जो नॉट डिभाइट्स है वो आप ध्यान दिजेगा वह जो है आपका वह आपका इस तरीके से कह सकते हैं कि जो हम हमारा टर्मिनेटिंग को efficient है वह है आपका ठीक है जो हमारा टर्मिनल को efficient है ऐसा आप बोल सकते हैं तो ए इन और आट पर ध्यान देना है इन इन को ठीक है कौन डिभाइट ना करता हो पी और अगर बाकि सब को पी डिभाइट करता हो अगर ऐसा possible है तब आप डिफिनेटली कि उस दिये गए पोलिनोमिल को क्या बोल पाएंगे कि वह मेरा irreducible है और क्यों ठीक है तो काफी आपको यहां से important मिलने वाला है तो कुछ हम लोग यहां पर एक्जामपल देखते हैं तो हमें आपको एक्जामपल करेंगे तो हमारे बेश्ट जहांदी के साथ में clear हो ठीक तो देखिए समय के एक एक लिएता हूं हमको माल लिए check-out करना है ठीक है इस पोलिनोमियल को कि यह पोलिनोमिल मेर है या नहीं है ठीक है जैसे आप देख लें यहां पर मैं दिखा देता हूं पहला एक्जाम्पल है एक्स टुदी पावर फोर प्लस टेन एक्स प्लस फाइड चेक आउट करना इसको ठीक है देखिए कितने असानी से चेक करेंगे यहां पर पहले आपको प्राइम कैसा लेना करना है यहां से समझ में आएगा ठीक है कैसा च्षाल करना है कि ऐसा प्राइम कीड़्य सब्सक्राइं करता हो इंड को छोड़ करके तो यहां पर नोगबहन देख रहे हैं कि definitely मेरे पास में अक पर कम मिल जाएगा ठीक है और कॉन से मिलेगा तो आप देखिए यहां पर इसको देखें तो पहले आप अच्छे से देखिए तो यह आपका है क्या यह आपका क отвी स्थ इसको एर्रेंज कर देंगे तो यह है क्या उसको आप ऐसे दि दिख भी अजसे पीविल्हें है पीड़ पलस जीरो एक स्कूर है पीड़ आपका जीरो एकश क्यूब है और पलस एक्सका पावर यह समझ आपकर अगर हम यहां पर इससे कॉंपेर करें तो हम लोग देखते हैं कि एनौट मेरा क्या है एनौट मेरा 5 है ठीक है और जो एन एक मेरा हो one hand और फाइबर तो यहांपर देफिनिटली क्या एक प्राइफ कर सकते हैं कि लिट हुआ हो सब को डीवाइट करता हांगर आब देखेएगा तो ठीक है nessa सब्सक्राइब करना भी है है आप ध्यान दिशेगा कि A0 205 को दिफाइब करता है ठीक है क्यों पी जो है खुद 5 है उसके अलावा जो मेरा पी है वो डिवाइड करता है किसको 10 को चुकि 5 10 को भी डिवाइड करता है तो सब को डिवाइड करना है और 0 को तो कोई भी नंबर डिवाइड करता है ठीक है तो 0 वाले भी सारे आ जाएंगी तो हम कहा सकते है कि मेरा ए नंबर जो है ए नंबर वो मेरा तार्गेट सेट हो गया ठीक है मतलब के एक नंबर हिट कर रहा है अगर आप बी देखेंगे तो क्या पी लास्ट वाले को डिष्ट करता है तो यह सबसे हाइस्ट पावर का उसको यह करता है तो आपको यहां से भी वाला तो है डिभाइड नहीं कर रहा ठीक है अच्छा उसके लावाद एलसो पी का स्क्वाइर का मतलब क्या है फाइब का स्क्वाइर आएगा यह 25 आएगा 25 और डिभाइड इवाइड फर्स्ट कोईफिशियन 5 थीक है तो एन उट को डिभाइड नहीं करना था था पी का स्क्वाइड तो तो आपको सी क्रायटेरिया भी मिल गया और क्रायटेरिया कर रहा है एडेरफोर आप बोल सकते हैं कि जो हमारा आइजेंटीन का Criterion था ठीक है आइजेंटीन स किया अकॉर्डिंग टू आइजेंटीन Criteria इस Criteria से क्या हो रहा है यह जो पुल्नोमेल है ठीक है कौन सा fx एक्स इक्वाल टू x4 प्लस 10x प्लस 5 यह क्या है यह आपका क्या है यह एकजांपल किया है कुछ और एकजांपल आए यह देख लेते हैं हम लोग अगया थीक है यहाँ अगर आप देखें हैं तो यहां पर मेरा x3 तक गया है तो मेरा जो a0 है वो यह है this is a0 ठीक है a1 मेरा आप देखेगा तो minus 9 है a2 तो 0 है ठीक है यह मेरा a3 है चुकि a2 आपको बीच में अच्छा स्वरी यह तो मेरा a2 है अब नॉट फिर उसके बाद जो है आपका a0 a1 x a2 x2 अच्छा इसमें तो सारे ही है ना तो a3 है फिर a4 भी है सब कुछ है ठीक है चलिए सब कुछ यहां पर मौजूद है कोई दिक्कत नहीं है चलिए तो a1 a2 a3 यह मेरा a2 का लाएगा यह मेरा a3 का लाएगा ठीक है तो क्या लिखेंगे लिखेंगे a2 and it is a3 तो अब देखिए यहां पर क्या प्राइम आप लीजिएगा आप चूस कीजिए तो दिखें मैं चूस करता हूं आप भी चूस कर सकते हैं एक प्राइम क्या यहां पर देखिए कई तो यहां पर आपका यह प्रइमिनतिफडर कर रही है तो दे देखिए अब हम दो यह देखते हैं कि डिफिनिटली क्या है जो मेरा पी है ठीक है याने थिरी वो क्या करता है वो सब को डिभाइड करना चाहिए तो 24 को भी डिभाइड करता है ठीक है 9 को भी डिभाइड करता है और यह 6 को भी डिभाइड करता है तो सब को डिभाइड कर रहा है एक तरफ से 3 मेरा divide नहीं करता है 8 को और यह होना चाहिए था लास्ट और को efficient कोई divide नहीं करेगा ठीक है और यह भी हमनों देख रहे हैं कि जो इसका square है 3 का square क्या होता है 9 तो 9 जो है यह divide नहीं करता है इसको 24 को सारा criteria आपका हिट कर गया AB कर गया ठीक है भी हो और आपका और यह क्या है यह हम उली सकते है कि according to जो हमारा आइजन्टीन criteria है ठीक है criteria इससे यह क्या है इससे यह it is irreducible यह आपका irreducible है किसमें over rational q ठीक है बहुत आसाने से चेक कर पा रहे हैं आप ठीक है इसे तरीके से एक और example लेचकते हैं इसमें है हमारा x to the power 3 plus 3x square minus 6x plus 3 ठीक है अगर आप देखेंगे तो यह अगेन क्या है यह अगेन आपका primitive polynomial है नो डाउट तो हम लोग आइजन्टीन criteria को apply कर सकते हैं ठीक है और यहां पर आप कौन सा चूज करेंगे ठीक है तो यहां पर आप कौन सा चूज करोगे वह आप सोचो कि किसको चूज किया जाए फिर से आप पी को ठीरी रख करके देख लेना प्राइम ठीरी आपका सारा criteria को यह solve करेगा और यह फिर से आपका क्या आ जाने वाला है irreducible आ जाने वाला है जैसे उपर चेक किया था ना वैसे आप चेक करके देख लिजिएगा ठीक है यह क्या जाएगा यह भी आपका irreducible आ जाएगा ठीक है इसी तरीके से और भी example आपके लिए मैं दे देता हूँ आप इसको चेक करके देखना x4-3 x-6 अगेन इसको आप चेक करके देख लिजिएगा ठीक है यह भी हमारा पी इकवल टू 3 अगर आप चूज करते हैं तो यह आपको सावित कर देगा कि क्या है यह आपका irreducible है यह आप करके मेरे को comment कीजिएगा जरूर कीजिएगा ठीक है अच्छे से पढ़िए दिल लगा करके ठीक है मेरा भी दिल खुस कीजिए teacher का दिल खुस करेंगे तो definitely क्या है आपको success मिलेगा ही मिलेगा 3 x cube plus 4 x square ठीक है बिंदास तरही किसा आपको प्राइम दिख रहा होगी कौन से प्राइम मेरे को लेना है ठीक है यह सब आप देख लिजेगा यह ठीक है यह आपका ग्राइशन्टुन के बाद एक चरते व करते हैं जो है हम आप क्राइटियों मोडली पे लूब्ट कर लेते हैं तो देखिये इसको हम लोग ईसे कर सकते हैं ठीक है क्या है आप ओलीनॉम्यल ए पोलिनोमियल ठीक है fx is irreducible over rational q ठीक है यह irreducible होगा कब, when, यह आप तब कर सकते हैं आसानी से जब क्या हो जब if bar x आप एक नहीं या कोई ले पोलिनोमियल ठीक है इस तरीके से कि यह क्या हो यह congruent हो fx ठीक है मॉडुलू p के और यह जो fx है definitely मेरा क्या होगा यह मेरा set of integer ring के collection से मिलेगा मेरे को ठीक है ना तो यह मेरा एक नहीं पोलिनोमियल हमको मिले f bar x जो fx के congruent हो ठीक है under modulo p such that इस तरीके से इस तरीके से आपको लेना है ना कि जो degree है किसके degree degree of इस नए पोलिनोमियल की यह equal होना चाहिए किसका degree of आपके जो पोलिनोमियल को आपको चेक आउट करना अगर इन दोनों के degree बरावर है ठीक है इस तरीके साब को नया पोलिनोमियल लेते हैं ठीक है और अगर आप यह देखते है कि यह जो f bar x है यह जो नया पोलिनोमियल है वो क्या है वो आपका इरेडियूसीबल है ठीक है इस इरेडियूसीबल अगर यह इसमें इरेडियूसीबल हो जाएगा तो आपका जो f x है ना वो क्या हो जाएगा वो आपका इरेडियूसीबल हो जाएगा इरेडियूसीबल किसमें ओभर रिष्णल में यह बहुत ही पावर्फुल हमारा हत्यार है ठीक है हम तो क्या करेंगे पोलिनोमियल को वो एफेट में भी इरेडिसँबूल होगा ठीक है आप यहां पे देखिए एक important बात है कि यह जो मेरा जीमा टी है यह क्या है यह आप देखिएगा तो यह होता है अमारा ठीक है यह क्या होता है यह होता है set of residue set of residue यह remainder module p होता है ठीक है यहानि इस इसमें जो collection होता है वो सिफ जो है residue का होता है ठीक है तो वह आपका 0 हो सकता है 1 हो सकता है ठीक है 3 हो सकता है और आपका P-1 हो सकता है ठीक है तो इसमें तो अब इसमें आप irreducibility कैसे चेक करेंगे तो वह होगा आपका reducible का Contra positive ठीक है ध्यान दीजिएगा यहां आपके मैं note लिएता हूं note कैसे चेक करेंगे तो इसे चेक करेंगे इफ ठीक है क्या if bar x ठीक है is not reducible यहन्हें आप क्या चेक करने जाएंगे आप चेक करने जाएंगे reducibility ठीक है तो अगर मेरा if bar x not reducible होगा ठीक है इसे लिखेंगे इसको हम लोग ठीक है इस not reducible ठीक है ओवर जीपी ठीक है इस इंप्लाइस क्या हो जाएगा if bar x मेरा क्या हो जाएगा is irreducible हो ठीक है तो irreducible को चेक करने के लिए हम लोग सिंपल ही क्या करेंगे not reducible वाला को confirm कर लेंगे ठीक है अब not reducible कैसे confirm होगा तो आपको पता है कि reducible कैसे आप confirm करते है ठीक है अगर reducible नहीं है तो वो not irreducible है ठीक है तो आपको ध्यान यह देना है क्या कि इफ कि जो नए फंक्षन है मेरा नए पुलनों मेल है इफ एफ बार एक्स इज ठीक है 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 जो कि यह एक फाइनाइट फिल्ड है अभी मैं यह बात लिखने वाला भी हो कि अगर मेरा कोई फाइनाइट फिल्ड है तो एक फिल्ड में आप आसानी से चेक कर सकते है थीक है तो वह कैसे वह रूट के तरीकते है इस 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 नो take यहां पर आपको यह काम करना काफी आसानी के साथ हो जाएगा और एक बार अगर यह अब आप बिदास तरीके से काम कर सकेंग तो यहां पर जो एक नोट आगया है तो वह भी देख लेते हैं कि कोन जीपी में और किसको अप site में reducible नहीं बोलेंगे ठीक है तो यहां पर हमारा जो एक छोटा सा रिमार्क आ गया उस पहले उस पर काम कर लेते हैं क्या रिमार्क आ गया है कि चेक करना ठीक है है टो चेक है कि अदिधि इसीबिलिटी है रीडियुशीबिली टीड닐 प्रता प्लीनों मिएल्स ठीक है ओवर घीपी यानि कि या देखेंगा तो क्या है यह आपका फाइनाइट फिल्ड है फाइनाइट फिल्ड में हमको चेक करना है ठीक है और पीएर फीजाने वह है प्राइम है ठीक है किलियर है तो आप देखिए तो इसमें हम लोग कैसे चेक आउट करते हैं काफी आसानी से आप चेक आउट कर पाएंगे जैसे मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूं ठीक है ना जैसे देखिए तो यहां पर आप सिंपले पहले एक बात यह लिख लेगी है कि एक मुझे बात लिख लेते हैं कि इफ अगर मेरा कोई पुल्नोमियल है एफ ठीक है बिलॉंग्स टू माले जी किसी जो है फिल्ट पुल्नोमियल का वह कलेक्शन में से आता है कोई पुल्नोमियल तो इसका अग यह रूट रखता है ठीक है इन जी पी धैन क्या होगा देन अलों सब्सक्राइब बोलेंगे यह रिडियुसिबल है ठीक है अब देखिए तो अब यहां पे हम लोग यह देख लेते हैं कि कोई एक्जाम्पल हम लोग यहां पर करेंगे जिसे हमारा कलर हो जाएग जिसे एक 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 एजामपल देखिए, एक मैं लेता हूँ, ठीक है, एक मैं लेता हूँ, ठीक है, या इस तरीके से देखिए, एक question है, आपर, show कीजिए, show that, ठीक है, x4 plus 2x3 plus 3x plus 1 is reducible, is reducible in g5x, ठीक है, यानि कि यह collection लिया गया, आपनों का, तो अब g5x में, आपको दिखलाना है, कि यह क्या है, यह हमारा irreducible है, sorry, आपको क्या दिखाना है, कि यह reducible है, कैसे दिखा सकते है, देखिए, बहुत आस्वाम तरीका होगा, आप यहां पर यह दिख लिजिए, कि यहां पर मेरे पास में, g5 के पास में, कौन-कौन सा element है, तो एक तो इसमें, 0 है, 1 है, 2 है, 3 है, और 4 है, जो कि यह set of residue है, यही ह होगा, 0 से लेकर पर 4 तर ठीक है, अब सब आप बारी बारी से चेक करते हैं, आप क्या किजेगा, आप इसको माल लिजेगा, जो भी आपको दिया हुए, पुलनों मिल, fx माल लिजेगा, ठीक है, अब आप चेक किजेगा, तो now हम यह देखेंगे, अगर हम f0 रखते हैं, य 6 और 7, 7 आता है, ठीक है, और 7, 5 से अगर डिवाइट किया जाए, 7 को, जो रिसीडियू हो क्या आजाएगा, वो मेरा 2 आजाएगा, ठीक है, न, मॉडूल 5, तो एक्चुली यह क्या आजा रहा है, यह आपका 2 आजा रहा है, ठीक है, इसी तरीके से अगर आप f2 निकालते ह है, तो f2 में क्या आजाएगा, यह 16 हो जाएगा, दो का पावर 4, फिर यह 16 32, 32 और यहां पर आपका 6, 38 और 49 आ रहा है, ठीक है, अगर आप 5 से डिवाइट करेंगा, तो अगर यह क्या आजाएगा, एक्चुली 4 आजाएगा, ठीक है, ठीक है, यह, देखें, हमको बस यह द बोलेंगे, तो आगे देखिए, और चेक कर लिए, इसी तरीके से f3 पे चेक कर लिए, f3 पे चेक करेंगे, तो हमनों का value आएगा, देखिएगा, तो 1, 4, 5 आता है, ठीक है, and 1, 4, 5 is, it is 0, तो यह आपका 0 हो गया, module 5 में, ठीक है, चुकि हमको 0 मिल गया, किस पी मिला, 3 पी म root, यह आपका root है, किसका, of fx, ठीक है, belongs to g5x, तो चुकि root मिल गया, तो root मिलने का मतलब क्या है, कि simply fx, जो हो मेरा, वो क्या है, is reducible है, तो यहाँ पे देखिए, आपको, यहाँ पे जो reducible है, वो मिल गया, तो यहाने कि क्या यह reducible, irreducible नहीं है, ठीक है, fx is reducible, so fx is not irreducible, ठीक है, जो कि इसका compliment है, तो अगर irreducible आपको देखना था, तो यह irreducible नहीं रहा, जो कि यह क्या हो गया, यह आप से reducible हो गया है, ठीक है, इस तरीके से, जो इस तरह का finite field है, ओपर finite field, वो चेक करना हमारे लिए, बहुत ही आसान है, ठीक है, अब यहाँ पे कुछ और भी remark आपको पता है कि यह जो root का होना है, जो root मिलना है, तो यह root का मतलब जो है, आपका reducible, यह क्या होगा, यह finite field होगा, ठीक है, root का मिलना, ठीक है, existence of root, existence of root, root का मिलना, this implies क्या, this implies reducible, ठीक है, यह कब होगा, यह आपका over finite field होगा, यह याद रखियेगा, finite field और वो भी कौन सा, GP, आन्ने set of residue वाला, ठीक है, अचा, otherwise, यह याद रखियेगा, जो other case है, जो infinite field का generally case लेते हैं, तो existence of root है, existence of root, यहनि, root अगर आपको मिल गया, तो आप यहाँ से, this does not necessarily imply reducibility, reducibility, ठीक है, of polynomial, क्या, over infinite fields, infinite field क्या, rational में, या माल लिजे, जो integer है, हमारा infinite state है, ठीक है, फिल्ड नहीं है, ठीक है, उसमें, या state of real में, या state of complex में भी, हम इसको reducible बोले, यह ऐसा नहीं होगा, ठीक है, याद रखियेगा, यह सिर्प एक finite field के लिए ही, खास है, जैसे मैं आपको एक एक्जांपल दिखाता हूँ, जाप एक्जांपल देखेंगे, तो आपको यहां से confirm हो जाएगा, कि आप यह देखेंगे, कि जो fx है, वो क्या है, वो हमारा है, x plus 3, ठीक है, अच्छा, और यह क्या है, यह हमारा एक, जो है, polynomial ring है, एक हमारा polynomial है, ठीक है, in ring of reals, ठीक है, ring of real में यह belong करता है, अच्छा, collection of polynomial over ring r, ठीक है, तब देखेंगे, यहां पर हमनों देखेंगे, तो यहां पर हमको root तो मिल जाता है, for x equal to minus 3, minus 3 क्या है, एक real value है, ठीक है, तो क्या होता है, आपका fx क्या होता है, fx आपका 0 के equal हो जाता है, ठीक है, 0 of r के equal हो जाता है, तो इ fx जो है मेरा वो, क्या है, reducible नहीं है, irreducible है, कैसे मैं दिखाता हूँ, ठीक है, मैंने पहले इसको discuss किया था, but fx is irreducible, ठीक है, क्यों, because, because, ठीक है, it not have a, have a factors of polynomials of positive degree, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, जाने बताया था, आपको, कि reducible होने के लिई जरौरी है, कि आप उसको जो है दो पोलिनोमियल में तोड़ सकते हूं जिसका पॉजिटिव डिगरी हो ठीक है तो अगर आप तोड़ेंगे भी तो ऐसे तोड़ेंगे वन इन टू एक्स प्लस थ्री और वन क्या है तो वन हमारा देखिएगा तो एक क्या है एक आपका कॉंस्टेंट वैल जब कि उसके पास में रूट है तुमियम में ने कहा कि जो इन्फाइनाइट सेट्स है क्यों आर सी इसके ओभर में मक्री अी अिस दला से हो किसे लिए इसी तरीके से ऐसा नहीं है कि अगर को एक इल में उसके पाक्तिंश पास मैं इनना इंगा Cambridge हो में जो πलने स्थ बहुंत हैं मैंने पहले भी डिश्कॉस किया था यहां पर देखे साफन और नग्हां-ट रिमार्क बनेगा कि अगर किसी पाली कि लुट nuclear ्ट नहीं है थिक्ष। कि ऋप्ली नोम outdoors थीक है में और किसी पोलीनोमील का कोई रूट नहीं है तो इसका मतलब नहीं है ठिक है कि वो क्या हो जाएगा वो irreducible हो जाएगा ठीक है ओके दिस डॉस नॉट नेसेसरली इंप्लाइग इट इस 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 बाद ध्यान दीजिए हां मतलब कोई रूट आपको नहीं मिला आप इसको बोल देंगे कि भाई यह इसका भी मैं आपको एक्जांपल दिखाता हूं इससा आप एक्जांपल देखिए आप देखिए एकस फोर प्लस फाइब एकस स्क्वार प्लस फोर ठीक है अगर हम लोगों इसको देखें अब फ्रॉम पोल्नोमिल और अर ठीक है तो हमको यह दिखता है कि इसका कोई रिएल नहीं है ठीक है थेस नो रिएल रूट आप निकाल के देख लीजिए का कोई भी रिएल रूट नहीं आएगा बट लेकिन आप देख सकते हैं कि यह जो एकस फॉर प्लस फाइब एकस स्क्वार प्लस फॉर है इसको आप आसानी से दो फेक्टर मैं आप तोड़ सकते हैं प्लीनोमिल में ब्रेत हो रहा है ठीक है और उनकी दिरी पॉजिटिभ तो यह क्या है इसके पास में कोई रूट नहीं है बट्यyan कि क्या है ठीक है इस्य तरीके से एक और एक्जांपल आंप देख सकते हैं जैसे आप लूट सब्सक्राइब देख लें इसके पास में भी कोई रियल रूट नहीं है है इसको तोड़ने पर आएंगे तो चुकि यह फिमस एक्सप्रेशन है इसको आप तोड़ते हैं ठीक है तोड़ता है मेरा कैसे एक स्कॉर्ड प्लस एक स्कॉर्स एक स्कॉरर माइनस एक स्टारिके से तोड़िया लिए ठीक है तो यह थे तो याद रखेगा कि जो इन फाइनाइट फिल्ड से खास करके तो उसमें रूट का होना ना होना जरूरी नहीं है हाँ फाइनाइट फिल्ड के लिए जीपी के लिए आपको यह रिजल्ट दे दिया गया ठीक है तो फाइनली जो हमारा फाइनली पढ़ा था वहां पर चले आते हैं बात में बहुत हो गई यहां पर तो यह हमारा जो सेकंड क्राइटरिया है अब समझ जाएंगे कि अगर आपको irreducible चेक करना है तो आप एक नया पोलनोमियल त्यार कर लिजेगा जिसका डिगरी शुरू वाले के सेम होगा और वह पोलनोमियल आप ऐसा त्यार कीजिएगा जो आपका फाइनाइट फिल्ड में यह इरुडूसिबल हो जाए अगर फिल्ड में एरुडूसिबल हो जाता है तो आप कोई भी प्राइम पी के लिए थी कहा कोई भी यह बहुत अच्छा रहेगा ठीक हाप उसको डाइक लीए लिट बोल पाएंगे ठीक है तो यहां से भी और ये एग्जांपल तो आज ये कैसे काम करता है कि तो देखिए हमारे पास पीम्हां एक ये ये इरेडिूसीबल है आप दिखिए कि यहां पर फिर्तिन काहिए और कर सकते हैं नी technicians तो यहां पर हम लोग चूज कर रहा है एक प्राइम चूज कर रहा हूं प्राइम कैसा पी इस इकौल टू अब देखिए ऐसा प्राइम चूज कीजिएगा जो इसके डिगरी को ना बतले ठीक है अगर आप थी लेंगे तो फ्री मॉडुल में जो 21 x cube है वो क्या हो जाएगा वो 0 हो जाएगा याद रखिएगा मॉडल 3 में चुकि 3 जो है डिवाइट करता है 21 को तो आपको प्रब्लम हो जाएगा आपको डिगरी चुकि बचाना है वही डिगरी रखना है तो आप ऐसा प्राइम लीजिएगा जो इसको 0 ना करता हो तभी तो इसको डिगरी 3 बचेगा बात समझ में आ रही है क्योंकि यह हाइस डिगरी है तो पी इक्वल टू ले ले लेते हैं देन क्या होगा ठीक है इस बार एक्स क्या आ जाएगा देखिए तो अगर हम लोग इसको चेंज करें 21 x क्यूब माइनस 3 x स्क्वार प्लस 2 x प्लस 9 यह ज जीरो कर देगा प्लस 9 तो देखिए कितना मज़ा आ गया 9 को भी आपको बलके एक कर देगा ना ठीक है तो यह आपका चेंज हो क्या आ गया एकस क्यूब माइनस x स्क्वैर और प्लस वहाना अगया थिक है मौडल्लू टू नहीं तो हमको इसको देखना है कि क्या ये रिद्विट रहे अभर जी ठीक है तो आप इसको देखिएगा तो आप बलपाएंगे ठीक है एल सो क्या कि यह जो इव्बार एक्स आया है यह क्या है यह यह रिद्वित तो कैसे तो आप देख सकते हैं आराम से अगर आप 0 डालते हैं तो इसको रूट नहीं मिला रूट नहीं मिला तो यह क्या है है कि f-bar क्या है is irreducible ठीक है irreducible ओभर जीटू और अगर यह जीटू में irreducible है तो आप यहां से डायेट आपका पुराना वाला पूल नहीं मिल था वह काम कर रहा है तो हम बोलेंगे fx is irreducible ओभर क्यूब ठीक है तो कितना अच्छा देखिए क्राइटेरिया काम कर रहा है ना मज़ा आगे देख करके आपको ठीक है एक और हम एक्जामपल देखेंगे तो और मज़ा आएगा ठीक है जिसे देखिए एक सेकंड एक्जामपल देख रहा है कि आपको दिया हुआ है fx is equal to ठीक है क्या है 4x cube plus x square minus x plus 3 ऐसा तो फिर से आप तो आप 2 नहीं ले सकेंगे ना ठीक है 2 लेंगे तो यह 0 हो जाएगा ठीक है x cube plus x square minus x plus 3 इसमें अगर हम लोग लगा देते हैं क्या मॉडुलू 3 तो यह हो जाएगा आपका यहाँ पर 1 बचेगा ठीक है x square ठीक है यह x और वो 0 हो जा रहा है ठीक है ना यह बच रहा है यहां से आपका देखिएगा x common आ जाता है तो x square plus x minus 1 तो यह तो आपका क्या हो गय रिडियूसीबल ठीक है तो जो रिडियूसीबल वाला है वो तो वर्क नहीं करेगा ना नौट वर्क्स यह वर्क नहीं करेगा इसलिए कि आप रिडियूसीबल से आप यह नहीं बोल सकते कि अगर यह G2 में G3 में रिडियूसीबल है तो यह आपका Q में भी रिडियूसीब होगा अगर irreducible होगा ठीक है over g3 तभी हम इसको imply कर सकते हैं कि यह irreducible है किसमें over q में ठीक है reducible के लिए यह चीज नहीं है तो reducible होगे तो मेरा criteria काम नहीं कर रहा है तो कोई और प्राइम छाट यह ठीक है और नियू प्राइम को यह पीवल टू अधाइगा ठीक है तो एफ बार एक्स किया आ जाएगा एंदेखे और अनौन देखे तो फोर एक्स क्यूब पलस एक स्कुयर माइनिस एकस पलस ठीक है तो सब तो सारा को इस्ट किया है आपका सारा जो कोईफिसियंट है वो मेरा 5 से तो छोटा ही है तो यही सेम रह जाएगा तो हम लोग यह देखते हैं कि जो जी फाइब है उसमें मेरा चार एलिमेंट आएगा जीरो वांड टू थी और यह पाँच एलिमेंट आएगा तो हम लोग किसी को भी रख करके लिए ठीक है अब आप रख करके देखते जायेगा अगेशन ढytyy यहान आ थिरी से नहीं आ जाएगा ठीक है जीरो तो नहीं आ रहा और से बेन को नोट टू बोलेंगे ना अंडर ओडलू फाइफ इसी तरीके से अगर आप इफ बार टू रखें ठीक है तो आपका फिलु देखीगा क्या आता है आठ चोक बतिस और 4-36-36 में दो जाएगा तो 34-37 नहीं समय ए और आप ठीक हमाit थिरीं रखेंगे तो देखे लिएगा थिलोमेर करके स्थैट फरी आता है और अगर फोर उर्खेंगे भी रखने पर भी साइदियेवन यह नहीं आता है ये जिरो नहीं आ रहा तो हम ऐसा बोल सकते हैं क्यों एक बार एक से वो क्या है वो मेरा इर्रीदूसिबल है इस नौट रीडिदूसिबूल ठीक है ओवरन जीपी एक हमको प्राइम मिल गया is not रिदूसिबल मुलत आप जो पुर्णोमियल एक सब्सक्राइब धा पुराना वाला वह भी मेरा क्या होगा not या इर्रिडूसीबुल होगा ओवर क्यूब कितना असानी से चेक कर पा रहे हैं आप इस तरीके से ठीक है यह आपके लिए एक बेहतर क्राइटेरिया था चेक करने का ठीक है अच्छा एक लास्ट है जिसे यह दोनों ही आपका बहुत काम कर जाएगा एक जो इंपोर्टेंट टूँ और थर्री डिगरी का ठीक है ओली नॉमियल सब्सक्राइख है यौर्फ्स इसी का टूवद होता है एक्जायाह घई हमारे याद रखेगा कि इमपोर्टेंट भी है इस हमारे लिए यादंड बाम हो बन दिगरी का तो आप दीख रहें कि वलन दिगरी का जो है वह irreducible होगा चोकि उसको आप फिर बदल नी पाइं ठीक है तो टू डिग्री और थ्री डिग्री का यह ज्यादा important हो जाता है तो इसमें याद रखेगा इसमें यह काम करेगा ठीक है कोई भी आप ले ले चाहे ओभर आप ले finite या infinite field finite ले लिजिए या infinite ले लिजिए in finite लिकेगा infinite ठीक है कोई भी आप फिल्ड ले लिए finite का मतलब हो गया आप चाहे जीपी ले लो या infinite में आप चाहे रेसनल ले लो real ले लो complex ले लो कुछ भी ठीक है तो इसमें अगर आपको roots मिलता है अगर roots का existence है तो वह क्या होगा वह आपका reducibility को confirm करेगा ठीक है और अगर इसी का उल्टा अगर root नहीं मिलता no roots का मतलब क्या हो जाएगा का मतलब हो जाएगा irreducibility ठीक है तो यह जो है ना 2 degree में और 3 degree में आपको काम करेगा ठीक है ओके तो अब roots का मिलना तो यहाँ आप यहाँ आप याद रूट्स का मतलब होता क्या है कैसे चेक आउट करेंगे तो कोई भी polynomial है ठीक है for fx अगर कोई भी मेरा polynomial है being polynomial कोई भी मेरा polynomial है ठीक है polynomial अगर आपको दो भैलो मिल रहा है क्या for x equal to a and b a और b के लिए आपको मिलता है क्या fa और fb यह दोनों का जो product है वो less than 0 मिलता है पहले भी आप पढ़े हुए है तो अगर ऐसा मिलता है तो इसका मतलब definitely क्या है कि वो जो polynomial है वो कहीं नहीं x-axis को cut कर रहा है ठीक है सब्सक्राइब करता है तो यह क्या करता है क्या करता है confirms root और अगर यह root को confirm कर दिया तो यह reducibility को confirm कर देगा ठीक है और अगर रूट को confirm नहीं करता है तो यह क्या है यह आप definitely root से जा सकते हैं ठीक है और root find out करना तो we love root ठीक है आपको root में मज़ा ही मज़ा आता है ठीक है तो इससे भी मैं आपको कुछ example जहें करके दिखाता हूं ठीक है कैसे आप 2 degree और 3 degree को बहुत आसानी से आप check out कर सकते हैं जिसे देखिए एक्जामपल देख लेते हैं ठीक है एक्जामपल क्या है एक्जामपल एक्जामपल है ठीक है जैसे एक है आपका 2x square plus x plus one ठीक है इसको लेदा हूं मैं finite field में ठीक है ग3 x इसमें तो आप देखिए यह जो है अगर आप देखेंगे तो यह irreducible है डायट आप हो सकते हैं पहले आप देखेंगे कि है यह हमारा टू डिग्री का पुल नो मिल है यानि क्या है यानि यह आपका गुड निउस है जी एन गुड नाइट नहीं गुड निउस ठीक है हाला कि मैं अभी नाइट में ही बना रहा हूं तो गुड नाइट अभी नहीं काना भी कुछ थ्रूबा सा और बात करना आप से देखिए तो यह आपका डिफिनेट के आप दिखेंगे कि यह क्या है यह आपका इर्रिडूसी बला यह मेरे को देखने से लग रहा है कैसे कैसे आप देखें, G3 में कौन सा ऐलिमेंट होता है, 0 होता है, 1 होता है, 2 होता है, ठीक है, अब आप चेक करके देख लो, F0 आप डालेंगे, 1 मिलेगा, F1 रखेंगे आप, तो क्या मिल लाएगा, 3, 3 नहीं मिलेगा, 3 और 4 मिलेगा, 4, अब 4 अगें क्या है, 4 आपका 1 है, अगर आप 2 रखते हो, तो क्या हो जाएगा, 8 और 2, 10 और 11, 11 का मतलब हो गया हमारा, 2, 2, 2, 3 में, ठीक है, 2, 2, 3, ठीक है, तो हम लोग क्या देख रहे हैं, कि हमको 0 तो मिला नहीं, तो 0 अगर नहीं मिला, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है, यह irreducible है, तो आप डायट बोल सकते हैं, कि भईया, यह तो irreducible है, ओर जीमा थेडी, ठीक है, अच्छा, अब इसी तरीके से, इसे माल लेजिए, कोई आपको, दूसरा मैं दिखाता हूँ, जामपल, दूसरा जामपल देखिएगा, वो क्या है, वो है मेरा, एकस क्यूब पलस एकस पलस वन, यह, ठीक है, अब इसको बात करना है किस में, आर एकस में, अगर रियल में बात करना है आपको, तो आप देखेंगे, डेफिनेटली क्या कि इसका तो रूट ही नहीं होता, आपको तो पता है, कोई आपको रियल रूट इसका नहीं मिलने व तो चेक करने तरीका तो हम नों को पताया है ना डिस्कार्ट हम पड़े थे अगर मैं यहां पे दो लिए नीगेटीव में काम हो जाएगा एफ-1 रखेता हूं और तो क्या होगा एफ-1 इन्टू एफ-0 इन दोनों का प्रोड़क्ट क्या गया है लेस दन जिरो एक निगेटीव है एक पॉजिटीव है इसका मतलब है अब आप जब इसका गराफ बनाएंगे तो आपको गराफ इसका ऐसा मिलने वाला है ठीक है माइनस वन पर माइनस वन मिला था ठीक है और यह हुआ है रिएल एक से मेरा थो एक रिएल मिलेगा ठीक दैर्फोर और हाना माईनश ओन से जीरो के बीच में प्र Baba वन से जीरो के बीच में ठीक है क्या होगा एक आपको रिएल मिलेगा तीक है such that such that fx equal to 0 हो जाएगा यानि हमको एक root मिल लाएगा और root आपको मिल जा रहा है therefore क्या है fx का एक root है has a real root अगर इसके पास में एक real root है इसका मतलब है क्या fx आपका irreducible नहीं है वलके क्या है reducible है reducible over r ठीक है अच्छा अब एक इस और देखिए अगर यहीं पर यह question रहा था कि क्या यह integer x में है जिसे यहापर मैं एक important बात करने वाला हूँ यह very important है च्योंकि एक्जाम में कभी कभार आ जाता है ठीक है number 3 यह है कि अगर मैं यह बोल दो कि क्या x cube plus x plus 1 ठीक है अगर आप आप उपर में देखे तो जो रूट मिल रहा है रूट x वो क्या है वो आपका लाई करता है lies in between किसमें किसमें लाई कर रहा है minus 1 to 0 इसमें लाई कर रहा है तो इसके बीच में रूट है तो इंटीजर तो होगा नहीं ठीक है x not belongs to integer x में रहाए कभी integer नहीं होने वाला इसलिए कि minus 1 integer है 0 integer है इसके बीच में तो कोई integer होता नहीं है तो यानि हमको जो root है वो integer नहीं मिल रहा है non integer मिल रहा है यानि ये integer में तो reducible नहीं है therefore क्या it is irreducible irreducible over set of integer बात समझना रही है आपको ये आपका set of integer में ये irreducible है तो मैंने जो criteria आपको बता दिया है I hope आपने इन criteria को काभी मजा लिया और आप सीख गए करने अब मेरे next video का इंतिजार कीजिए जिसमें मैं आपको CSIR का एक important question आपको बताऊंगा जिसमें हम लोग बहुत आसानी से इन तीनों criteria के help से हम लोग चेक आउट कर पाएंगे ठीक है किस तरीके से हम लोग किसी भी polynomial का जो reduciability है या जो उसका irreduciability उसको आपको confirm कर सकते है नेक्ट वीडियो का इंतिजार कीजिए ये तभी हो पाएगा जब आप subscribe कर लेंगे ठीक है और और भी सारे फायदे होते हैं आप भी जानते हैं ठीक है आज के डेट में हर कोई चाहता है कि उसको भी उसका fruit मिले ठीक है तो subscribe कर लिजिए और इसको अपने friends साथ में share कीजिए काफी अच्छा content है बहुत important है मिलते हैं next content में तब तक के लिए बने रही है thank you very much